शाहबाज नदीम ने खोला राज, बताया रांची टेस्ट के बाद दोनी ने दिया था कौन सा गुरु मंत्र बाए हाथ के स्पिन गेंद बाज शाहबाज नदीम ने 30 साल की उम्र में भारतिय टीम के लिए देब्यू किया जारखंड की तरफ से खेलने वाले इस खिलाडी ने दक्षिन अफरीका के खिलाफ रांची टेस्ट में पदार पंड किया और मैच में चारवे केट लेने के साथ ही एक महतुपून रनाउट भी किया मैच जीतने के बाद नदीम को पूर्व कप्तान और दिगज महेंदर जिंग दोनी के साथ ड्रेसिंग रूम में बात करते हुए देखा गया था अपने यादगार डेबियों के बाद काफी उत्साहित और भावुक थे और अपने प्रदर्शन के लिए दोनी का आभार भी जताया था अब नदीम ने टाइमस ओफ इंडिया से बादचीत में खुद बताया कि उस दिन रेसिंग रूम में दोनी ने उनसे क्या बात की थी नदीम ने कहा मैं उनसे मैच के बाद मिला और पूछा की माही भाई मैंने कैसा किया इस पर उन्होंने कहा शाहबाज अब तुम परिपक हो गये हो मैं तुम्हें गेंदबाजी करते हुए देख रहा था तुम्हारी गेंदबाजी में अपरिपक फथा दिख रही है यह घरेलो क्रिकेट का तुम्हारा अनुभव है बस ज्यादा प्रयोग मत करो और जैसे खेलते हो वैसे ही खेलो तुम्हारा सफर अब शुरू हुआ है शाह बाच बता दे की वर्ल्ड कप की सेमी फाइनल में हार के बाद से दोनी टीम से दूर ही रहे थे और वेस्ट इंडीज दोरे के बाद दक्षिन अफरिका के खिलाफ सीरीज में भी अपनी अनुपलब्धता बताई थी लेकिन टीम इंडिया के राची टेस्ट जीतने के बाद दोनी पहली बार टीम के साथ नजर आए और जीत के जश्रन में भी शामिल हुए तीन मैचों की टेस्ट सीरीज में टीम इंडिया ने एक तरफा मुकाबले में दक्षिन अफरीका को चारो खाने चित कर दिया और सीरीज में तीन से शुन्य से क्लीन स्वीप किया इस जीत के साथ ही विराट सेना ने विश्व टेस्ट चैंपिंशिप में 240 अंकों के साथ पहले पायदान पर अपनी पकड़ और मजबूत कर ली साथ ही घरेलू जमीन पर लगातार 11 टेस्ट सीरीग जीतने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना लिया